अभी Subscribe करें हमारे YouTube channel Ishwar TV को और देखिए वीडियोस सबसे पहले।
श्रीमद् भागवत में माता अदिति ने अपने पति कश्यप ऋषि से प्रार्थना की, हे स्वामी, मुझे एक ऐसा पुत्र चाहिए जो देवताओं को विजय श्री प्रदान करा सके, जो दैत्यों का संहार कर सके, दैत्यों को हरा करके और देवताओं को अपने स्थानों पर प्रतिष्ठित कर सके। ऐसा मुझे बलवान बलिष्ठ एक अच्छा पुत्र चाहिए। तो वहां महर्षि कश्यप ने एक व्रत बतलाया है माता अदिति को, उसका नाम है पयोव्रत। अभी फाल्गुन का मास आने वाला है। यह व्रत श्रीमद् भागवत में वर्णन है, फाल्गुन महीने में किया जाता है। फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से लेकर के द्वादशी पर्यंत यह व्रत किया जाता है। इसका नाम है पयोव्रत। पय आना होता है दूध। यह व्रत दूध पीकर ही करना है और डेयरी का दूध नहीं पीना है, भैंस का दूध नहीं पीना है। किसका दूध पीना है आप समझ गए, गाय के दूध को पीकर व्रत करना है। फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से द्वादशी पर्यंत पयोव्रत करना है। उसमें जो संतान चाहने वाली <clears throat> माँ है, बहन है, <clears throat> उनको चाहिए कि वह अमावस्या के बाद ही अन्न का त्याग कर दें। अन्न फल आदि ग्रहण नहीं करना है, वह केवल दूध पी करके व्रत करें, गाय का दूध। यदि संभव हो, थोड़ा सा कठिन है, उसके लिए थोड़े दिन पहले से अभ्यास करना होगा कि हम पयोव्रती बन जाएं, दूध के ऊपर हमारा जीवन चल सके। नहीं तो आप दो दिन तीन दिन दूध पी कर रहेंगे, उसके बाद आपको परेशानियां प्रारंभ हो जाएंगी। तो आपको कुछ दिनों से पहले से उसका अभ्यास करना होगा कि हम अधिक दूध पी करके भोजन को कुछ कम करते जाएं, दूध की मात्रा बढ़ाते जाएं, धीरे धीरे प्रतिपदा तक ऐसा अभ्यास कर लें कि हम पूरी तरह दूध पर रह सकें। प्रतिपदा से द्वादशी पर्यंत आपको केवल दूध पी करके रहना है, गाय का दूध, शुद्ध देसी गाय का दूध हो, और भगवान नारायण की आराधना करनी है। भगवान विष्णु का स्मरण करें, भगवान नारायण का अर्चन करें, घर में शालिग्राम जी का पूजन करें, ठाकुर जी को तुलसी दल चढ़ाएं, तुलसी दल अर्चन करें और द्वादशी पर्यंत उस व्रत को करके द्वादशी को दिन उसका पूर्णाहुति करें, उसका उद्यापन करें। द्वादशी तिथि में भगवान नारायण का सहस्त्रार्चन तुलसी दल से करें, भगवान नारायण का रुद्रा, भगवान नारायण का अभिषेक करें जगधारा, जलधारा, दुग्धधारा आदि से। और इस व्रत के द्वारा निश्चित ही आपको संतान प्राप्त हो जाएगी, ऐसा हमारा पूरा विश्वास है।